हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, हमारी DELHI POLICE HC ministerial और AWO TPO के लिए जो TCS की PREVIOUS YEAR 1500 प्लस MCQs की कंप्यूटर की सीरीज चली हुई है, उसका ये रहेगा पार्ट नंबर 7। पहले वाले पार्ट्स आप PLAYLIST से जाकर देख सकते हैं। हम कर रहे हैं बेसिक नॉलेज ऑफ कंप्यूटर। 300 क्वेश्चंस हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं TCS के PREVIOUS YEAR। हम लगभग बेसिक नॉलेज ऑफ कंप्यूटर के 500 MCQs करेंगे, जो कि वेरी वेरी इंपॉर्टेंट रहेंगे आपके DELHI POLICE HC ministerial और AWO TPO के एग्जाम्स के लिए। यहाँ से आपको डायरेक्ट एग्जाम में क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, ये मेरा वादा है आपसे, ठीक है दोस्तों। अगर आप AWO TPO और HC मिनिस्ट्रियल के MOCK TEST परचेज करना चाहते हैं तो आप हमारी एप्लीकेशन Ranker's IQ को डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक आपको दिया गया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 301, which of the following disk is the best for taking frequent backups. ये क्वेश्चन आपका NVS स्टेनो 2022 के एग्जाम के अंदर पूछा गया था। ये एग्जाम आपका TCS ने कंडक्ट करवाया था। अक्सर बैकअप लेने के लिए निम्न में से कौन सी डिस्क सबसे अच्छी होती है? तो फ्रीक्वेंट बैकअप्स के लिए जो हम डिस्क का यूज़ करते हैं वो होती है CD R W। इसकी फुल फॉर्म होती है आपकी कॉम्पैक्ट डिस्क री राइटेबल। और CD R की अगर आपसे फुल फॉर्म पूछी जाए तो वो होती है कॉम्पैक्ट डिस्क रिकॉर्डेबल। तो CD R W डिस्क का यहाँ पर यूज़ किया जाता है फ्रीक्वेंट बैकअप्स लेने के लिए। ऑप्शन सेकंड यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। Next, which type of operating system manages a group of independent computers and making makes them appear to be a single computer? किस प्रकार का ऑपरेटिंग सिस्टम स्वतंत्र यानी कि इंडिपेंडेंट कंप्यूटर के समूह का प्रबंधन करता है और उन्हें एक ही कंप्यूटर के रूप में प्रदर्शित करता है? आसान भाषा में देखें तो मल्टीपल कंप्यूटर्स जब एक सिंगल नेटवर्क के द्वारा कनेक्ट होते हैं तो उसे हम बोलते हैं disk, distributed operating system. Option first यहाँ पर आपका राइट बन जाएगा। बैच ऑपरेटिंग सिस्टम क्या होता है, टाइम शेयरिंग ऑपरेटिंग सिस्टम क्या होता है, ये हम पहले वाले वीडियोस के अंदर डिस्कस कर चुके हैं, तो यहाँ पर हम डिस्कस नहीं करेंगे। नेक्स्ट, निम्न में से कौन सा कथन गलत है? Which of the following statement is incorrect. First दे रखा है the keyboard shortcut shift plus delete helps to delete a file permanently from a computer. Keyboard shortcut shift plus delete किसी फाइल को कंप्यूटर से स्थायी रूप से हटाने में मदद करता है। बिल्कुल राइट स्टेटमेंट है। शिफ्ट प्लस डिलीट का आप यूज़ करके जो फाइल है उसको कंप्यूटर से परमानेंटली डिलीट कर सकते हो और ये फाइल आपकी रिसाइकल बिन के अंदर नहीं जाती है, परमानेंटली डिलीट हो जाती है कंप्यूटर से। ठीक है, तो ये राइट स्टेटमेंट है आपकी। सेकंड है a deleted file always go to the recycle bin. जो भी फाइल आप डिलीट करते हो वो कहाँ पर जाती है आपकी रिसाइकल बिन के अंदर। ये भी आपका राइट स्टेटमेंट है। नेक्स्ट आपका deleting a folder also deletes all the files within that folder. ये स्टेटमेंट भी आपकी बिल्कुल राइट होगी। फोल्डर के अंदर जो भी फाइल्स होंगी, अगर आप फोल्डर को डिलीट कर दोगे तो फाइल्स भी ऑटोमेटिक वहाँ से डिलीट हो जाएंगी। ये भी आपकी राइट स्टेटमेंट रहेगी।
फोर दे रखा है, deleted file can never be restored from a recycle bin. जो आपने फाइल डिलीट की है उसको हम रिस्टोर नहीं कर सकते हैं रिसाइकल बिन से। तो ये स्टेटमेंट यहाँ पर पूरी तरह से रॉन्ग हो जाएगी। इसका आंसर आपका ऑप्शन फोर करेक्ट हो जाएगा। रिसाइकल बिन से हम डिलीटेड फाइल को रिस्टोर कर सकते हैं, ठीक है। तो आपको ये याद रखना, ऑप्शन फोर यहाँ पर आपका राइट हो जाएगा। एक एग्जाम्पल देख लेते हैं। ये यहाँ पर एक फाइल है, ठीक है, मैंने यूज़ यहाँ पर किया है शिफ्ट प्लस डिलीट। तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का ऑप्शन आएगा, are you sure you want to permanently delete this file, ठीक है। तो अगर आप इस फाइल को डिलीट करना चाहते हैं तो आप इसको येस करेंगे, अगर नहीं करना चाहते हैं तो नो के ऊपर क्लिक करेंगे। येस जैसे ही आप करोगे तो ये फाइल <clears throat> आपकी कंप्यूटर से परमानेंटली डिलीट हो जाएगी, रिसाइकल बिन के अंदर नहीं जाएगी। तो परमानेंटली डिलीट करने के लिए हम शिफ्ट प्लस डिलीट की का यूज़ यहाँ पर करेंगे। नेक्स्ट, आर टी ओ एस का फुल फॉर्म क्या होता है? What is the full form of R T O S? तो R T, R T O S की फुल फॉर्म होती है आपकी real time operating system. Option A यहाँ पर आपका, ऑप्शन सेकंड यहाँ पर आपका राइट बनेगा। रियल टाइम ऑपरेटिंग सिस्टम क्या होता है? ये गारंटी देता है किसी भी क्रिटिकल टास्क को परफॉर्म करने के लिए एक रेंज ऑफ टाइम के अंदर। और इसके जो एग्जांपल्स होते हैं आपके airline traffic control systems, airline reservation system, heart pacemakers, network multimedia system और रोबोट्स, इन सभी के अंदर आपका real time operating system use किया जाता है, यानी कि आर टी ओ एस यूज़ किए जाते हैं। नेक्स्ट, निम्न में से कौन सी डिस्क बड़ी सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन फाइलों को स्टोर करने के लिए सबसे अच्छी है? Which of the following disk is best for storing large software application files? ये भी आपका NVS स्टेनो 2022 के एग्जाम के अंदर पूछा गया था। अगर यहाँ पर ऑप्शन के अंदर हार्ड डिस्क होता तो आपका करेक्ट आंसर होता यहाँ पर हार्ड डिस्क, लेकिन यहाँ पर हार्ड डिस्क ऑप्शन में नहीं है तो इसका आपका राइट आंसर बन जाएगा डीवीडी रोम, ठीक है। ऑप्शन ए यहाँ पर राइट हो जाएगा। डीवीडी रोम का यहाँ पर हम यूज़ करेंगे लार्ज सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन को स्टोर करने के लिए। अगर आपसे असेंडिंग ऑर्डर पूछा जाए तो वो होता है, सबसे पहले होता है आपका हार्ड डिस्क, फिर आता है आपका डीवीडी रोम और फिर आता है आपका सीडी रोम। ये असेंडिंग ऑर्डर भी एग्जाम के अंदर पूछा जा चुका है, आपको ये याद रखना है। नेक्स्ट, शॉर्टकट फोल्डर में फोल्डर आइकॉन के कोने पर हमेशा एक तीर होता है। ए शॉर्टकट फोल्डर है always has an arrow on the corner of the folder icon. ये कहाँ पर होता है तो आपको मैं दिखा भी देता हूँ। यहाँ पर मैंने गूगल क्रोम का शॉर्टकट बना रखा है, तो कहाँ पर है ये? लेफ्ट के अंदर, लो साइड, लोअर साइड के अंदर, ठीक है। तो इस टाइप का यहाँ पर आपको एक आइकन नज़र आता है। तो इसका आपका राइट आंसर कहाँ क्या हो जाएगा? निचला बाएँ, ऑप्शन ए यहाँ पर राइट हो जाएगा। लोअर लेफ्ट के अंदर आपको ये आइकॉन दिखाई देता है जब आप शॉर्टकट बनाते हो तो। नेक्स्ट, निम्न में से किस इनपुट डिवाइस का उपयोग कायोस के लिए किया जाता है? Which of the following input devices is used in kiosk? तो कायोस के अंदर कीबोर्ड्स और टच स्क्रीन का यूज किया जाता है as a input device. Option A यहाँ पर आपका राइट बनेगा। टच स्क्रीन और कीबोर्ड्स का यूज कायोस के अंदर इनपुट डिवाइसेस के रूप में किया जाता है।
नेक्स्ट, मेल मर्ज में डेटा स्रोत का विस्तारण क्या है? एक्सटेंशन आपको बतानी है किसकी, मेल मर्ज की। तो मेल मर्ज की यहाँ पर एक्सटेंशन होती है dot M D B, option four यहाँ पर राइट हो जाएगा। TCS के 2019 के एग्जाम्स के क्वेश्चन यहाँ पर स्टार्ट हो चुके हैं। नेक्स्ट, निम्न में से कौन एक वेब ब्राउजर नहीं है? Which of the following is not a web browser? तो गूगल क्रोम, नेटस्केप और इंटरनेट एक्सप्लोरर, ये तीनों आपके वेब ब्राउजर रहेंगे, जबकि माइक्रोसॉफ्ट बिंग आपका एक सर्च इंजन है, न कि एक वेब ब्राउजर। ऑप्शन फोर यहाँ पर आपका करेक्ट बन जाएगा। नेक्स्ट, पहली पीढ़ी के कंप्यूटर किस प्रकार की भाषा का प्रयोग करते थे? First generation of computer use which type of language. जो कंप्यूटर की जनरेशन थी वो हम पहले वाले वीडियोस के अंदर सभी डिटेल्स के अंदर देख चुके हैं, तो वो वीडियोस आप देखिए और फिर आप इन वीडियोस को देख सकते हैं। तो फर्स्ट जनरेशन के कंप्यूटर में यूज़ की जाती थी आपकी मशीनी भाषा, मशीन लैंग्वेज। ऑप्शन ए यहाँ पर आपका राइट बन जाएगा। नेक्स्ट, निम्न में से किस बस का उपयोग आमतौर पर मेमोरी उपकरणों को जोड़ने के लिए किया जाता है? Which of the following bus is usually use to connect memory devices? तो first option RPI, second CBI, third है आपका पीसीआई और फोर्थ आपका आरटीआई। तो पेरिफेरल कंपोनेंट इंटरकनेक्ट यानी कि पीसीआई, पीसीआई का यूज किया जाता है आपका मेमोरी डिवाइसेस को कनेक्ट करने के लिए। ऑप्शन थर्ड यहाँ पर आपका राइट बन जाएगा। ये आपका यूज़ किया जाता है हार्डवेयर को अटैच करने के लिए, किससे? कंप्यूटर से, और इसको डेवलप किया गया था आपका इंटेल, इंटेल के द्वारा। पीसीआई की आपको फुल फॉर्म याद रखनी, पेरिफेरल कंपोनेंट इंटरकनेक्ट। ठीक है दोस्तों, आप हमारा टेलीग्राम ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हैं जो स्पेशली DELHI POLICE HCM/AWO और AWO TPO के लिए बनाया गया है, उसका लिंक भी आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर। नेक्स्ट, ऑपरेटिंग सिस्टम के कर्नेल मोड को सक्रिय करने के लिए मोड बिट को कितने पर सेट किया जाता है? The mode bit is set to to activate the kernel mode of a operating system. तो यहाँ पर मोड बिट को सेट किया जाता है जीरो पर। ठीक है, ऑप्शन थर्ड यहाँ पर आपका राइट हो जाएगा। मोड बिट को जीरो पर यहाँ पर सेट किया जाता है ऑपरेटिंग सिस्टम के कर्नेल मोड को एक्टिवेट करने के लिए। ठीक है, ऑप्शन थर्ड यहाँ पर राइट हो जाएगा। और अब जब हम इसको स्विच करते हैं किससे, कर्नेल मोड से यूजर मोड, यूजर मोड पर, तो यहाँ पर हम चेंज करेंगे मोड बिट को जीरो से वन। ये भी आपको याद यहाँ पर रखना है। नेक्स्ट, विंडोज़ कंप्यूटर की तारीख और समय को हम कहाँ से बदल सकते हैं? From where we change the date and time of a window Windows computer. तो आपने अपने कंप्यूटर के डेस्कटॉप पर देखा होगा राइट हैंड साइड के अंदर बॉटम के अंदर आपको यहाँ से टाइम और डेट को चेंज कर सकते हैं। ठीक है, तो इसका आपका राइट आंसर हो जाएगा lower right side of task bar, option second यहाँ पर आपका राइट हो जाएगा। यहाँ से आप डेट और टाइम को चेंज कर सकते हो।
नेक्स्ट, कंपाइलर एक भाषा संसाधक है जो क्या करता है? Compiler is a language processor which is used in, तो ये आपका करता है सोर्स कोड को मशीन कोड के अंदर कन्वर्ट करता है कंपाइलर। ठीक है, कंपाइलर का यूज आपका किया जाता है स्रोत कोड को निष्पादन योग्य मशीन कोड में परिवर्तित करने के लिए। और असेंबलर का यूज अगर आपसे पूछा जाए तो ये आपकी असेंबली लैंग्वेज जो होती है आपकी लो लेवल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, इसको यह कन्वर्ट करता है मशीन कोड के अंदर। और compiler in simple language high level language को लो लेवल लैंग्वेज के अंदर कन्वर्ट करता है कौन? कंपाइलर। ये आपको मिल सकता है ऑब्जेक्ट या मशीन कोड, दोनों आपको याद रखने, बार बार एग्जाम के अंदर पूछे जाते हैं। नेक्स्ट, क्लाउड कंप्यूटिंग क्या है? क्लाउड कंप्यूटिंग इज, तो क्या होती है ये? ये होती है आपकी delivering of computing service over the internet. Computing service को डिलीवर करना with the help of internet, इसको क्या बोलते हैं हम? क्लाउड कंप्यूटिंग। ऑप्शन 4 यहाँ पर आपका राइट हो जाएगा। और ये मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन है TCS का। इसके अंदर हम क्या करते हैं? डाटा को एक्सचेंज करते हैं, ठीक है, किसके बीच में? क्लाउड और डिवाइसेस के बीच में। और इसका जो मेन फंक्शन है डाटा और सर्विस को क्लाउड एप्लीकेशन पर मैनेज करना, इसका यहाँ पर मेन फंक्शन आपका रहेगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन एक सही आईपी पता नहीं है? <clears throat> Which of the following is not a correct IP address. सबसे पहले जनरली आपको पता होना चाहिए आईपी एड्रेस के अंदर नंबर्स कितने से कितने तक होते हैं, 0 से लेके 255 तक। और यहाँ पर जो नंबर शो होते हैं 4 ऑक्टेट्स के अंदर यहाँ पर नंबर शो होते हैं डेसिमल फॉर्म के अंदर। ठीक है, तो 0 से 255 हम देखेंगे किस वाले ऑप्शन के अंदर नहीं है। फर्स्ट वाले ऑप्शन के अंदर यहाँ पर 0 से 255 आपको देखने को मिलेंगे, सेकंड में भी हैं, थर्ड में भी हैं, लेकिन यहाँ पर 9086 आ गया है, तो ये यहाँ पर आपका आईपी एड्रेस नहीं होगा। ऑप्शन 4 यहाँ पर करेक्ट बन जाएगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन इंटरनेट कनेक्शन का एक प्रकार नहीं है? Which of the following is not a type of internet connection. इस क्वेश्चन का आंसर 99% बच्चे गलत करके आएँगे और क्या आंसर करेंगे? We set. ठीक है, मैं यहीं से आपको बता देता हूं पहले ही, तो आपको ध्यान से इस क्वेश्चन को देखना है। इंटरनेट कनेक्शन कौन सा है यहाँ पर? डायल अप यहाँ पर इंटरनेट कनेक्शन है। इथरनेट आपका एक डिवाइस है ना कि internet connection. DSL digital subscriber line, ठीक है, ये भी आपका एक इंटरनेट कनेक्शन है। वी सेट, वी सेट के अंदर आपका सैटेलाइट्स का यूज किया जाता है, ठीक है, कम्युनिकेशंस के लिए, तो ये भी आपका एक इंटरनेट कनेक्शन है। और इसके अंदर ब्रॉडकास्ट टेलीविज़न का जो कम्युनिकेशन होता है वो नहीं आता है। ठीक है, ऑप्शन यहाँ पर सेकंड राइट हो जाएगा इथरनेट। ठीक है, ये आपकी एक डिवाइस होती है जो यूज़ की जाती है इंटरनेट को कनेक्ट करने के लिए, ठीक है, न कि ये एक इंटरनेट कनेक्शन है। तो यहाँ पर आपका जो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन सेकंड। वी सेट की आपको फुल फॉर्म यहाँ पर पता होनी चाहिए क्या होती है, very small aperture terminal, very small aperture terminal V set की यहाँ पर फुल फॉर्म होती है। और इसका यूज किया जाता है डाटा को ट्रांसफ़र करने के लिए, वीडियो सिग्नल्स या वॉइस सिग्नल्स को भेजने के लिए किसकी यूज, किसकी हेल्प से, सैटेलाइट की हेल्प से। और इसके अंदर आपके ब्रॉडकास्ट टेलीविजन्स नहीं आते हैं, ये आपको याद रखना है, ठीक है। एग्जाम के अंदर पूछा जा सकता है वी सेट के अंदर निम्नलिखित में से कौन सा यहाँ पर नहीं आता है, तो आपको ऑप्शन के अंदर ब्रॉडकास्ट टेलीविज़न भी देखने को मिल सकता है, तो आपको याद रखना है। नेक्स्ट, रजिस्टर निम्नलिखित में से किसका भाग है? Register is a part of which of the following. तो ये होता है आपका सीपीयू का पार्ट, प्रोसेसर का। ऑप्शन 4 यहाँ पर राइट हो जाएगा, ठीक है। Register is a part of processor. एक क्वेश्चन आपका D M R C C R A के अंदर पूछा गया था 2019 के अंदर, register memory is located in in the in the form of register. तो ये कहाँ पर होते हैं? आपके सीपीयू के अंदर। और ये क्या करते हैं, इनका यूज़ किया जाता है इंस्ट्रक्शन और डाटा को आपका स्टोर करने के लिए, और जो यूज़ की जाती है किसके द्वारा, सीपीयू के द्वारा। It generally store the most used instruction और data which is used by the CPU. तो दोनों पॉइंट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट हैं, इनको आपको याद रखना है। Next, to check if your computer is working slow due to process या task which is using high amount of RAM and for ending that task we need to go to. यह जांचने के लिए कि हमारा कंप्यूटर किसी प्रक्रिया या किसी कार्य के कारण धीमी गति से काम कर रहा है जो अधिक मात्रा में रैम का उपयोग कर रहा है, तो इस कार्य को समाप्त करने के लिए हमें कहाँ पर जाने की आवश्यकता है। तो इस प्रॉब्लम को सोल्व करने के लिए हमें जाना पड़ेगा कहाँ पर, टास्क मैनेजर के अंदर। ऑप्शन 4 यहाँ पर आपका राइट हो जाएगा। रैम की फुल फॉर्म आपकी रहेगी रैंडम एक्सेस मेमोरी, ठीक है, जो कि एक वोलेटाइल मेमोरी होती है। नेक्स्ट, विंडोज़ में सॉफ्टवेयर की इंस्टॉलेशन डायरेक्टरी के के लिए डिफ़ॉल्ट स्थान कहाँ पर होता है? The default location for installation directory of software in Windows is. तो इंस्टॉलेशन डायरेक्टरीज का जो आपका डिफ़ॉल्ट लोकेशन होता है वो कहाँ पर होता है? सी प्रोग्राम फाइल्स के अंदर। ऑप्शन सेकंड आपका राइट हो जाएगा। कुछ इस प्रकार का ये आपके कंप्यूटर के अंदर, अंदर होता है प्रोग्राम फाइल्स का आपका सी फोल्डर। नेक्स्ट, कंप्यूटर के आईपी एड्रेस को बदलने के लिए हमें निम्नलिखित में से किस विकल्प पर राइट क्लिक करना होगा? For changing the IP address of a computer we need to right click on which of the following options. तो my computer, my documents, recycle bin से कुछ होने वाला है नहीं, तो यहाँ पर हम यूज़ करेंगे माई नेटवर्क प्लेसेस, ठीक है। तो आप ऑप्शंस का रिमूव करके भी यहाँ पर करेक्ट आंसर तक जा सकते हो। तो माई नेटवर्क प्लेसेस का यूज़ करके हम आईपी एड्रेस को यहाँ पर चेंज कर सकते हैं। नेक्स्ट, नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर 322, which of the following is true about assembly language. Assembly language आएगा यहाँ पर। असेंबली भाषा के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? फर्स्ट दे रखा है इट ओनली यूजेज नंबर्स, यह केवल संख्याओं का उपयोग करता है, ये आपकी गलत स्टेटमेंट हो जाएगी। ये वर्ड्स का यूज करता है यानी कि शब्दों का। सेकंड है आपकी it is a low level language, तो आपकी जो असेंबली लैंग्वेज होती है वो एक लो लेवल लैंग्वेज होती है, ये आपकी बिल्कुल करेक्ट स्टेटमेंट हो जाएगी। थर्ड और फोर्थ यहाँ पर गलत स्टेटमेंट आपकी रहेंगी। असेंबली लैंग्वेज आपकी एक प्रकार की लो लेवल लैंग्वेज होती है।
Next, what is the full form of D S L in networking? Networking में डी एस एल की फुल फॉर्म आपको बतानी है। तो इसकी फुल फॉर्म यहाँ पर रहेगी digital subscriber line. Digital subscriber line D S L की फुल फॉर्म होती है। कुछ एक्स्ट्रा फुल फॉर्म्स हम देख लेते हैं। A C P I, A C P I की फुल फॉर्म होती है advanced configuration and power interface. H D M I की फुल फॉर्म अगर आपसे पूछी जाए तो होती है high definition multimedia interface. Computer full form होती है common operating machine purposely use for technological and educational research. तो तीनों डेफिनेशन, तीनों full form very very important हैं। Next, which of the following options is correct about plug and play? Plug and play के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सही है? जैसे कि नाम से ही स्पष्ट है प्लग एंड प्ले, इसको आपको बस अपने सिस्टम के अंदर प्लग करना है और प्ले करना है। ये एक ऐसी डिवाइसेज होती हैं जिनको चलाने के लिए किसी स्पेसिफिक सॉफ्टवेयर का यहाँ पर यूज़ नहीं किया जाता है। तो यहाँ पर जो आपका राइट आंसर बनेगा option third, it is a technology that allows the operating system to detect and configure internal and external peripherals. यह एक ऐसी तकनीक होती है जो ऑपरेटिंग सिस्टम को आंतरिक और बाह्य उपकरणों को पता लगाने और कॉन्फ़िगर करने की अनुमति देता है। तो इसे बोलते हैं हम प्लग एंड प्ले। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यूएसबी केबल को आपको बस लैपटॉप के अंदर लगाना है और उसको प्ले करना है। इसके लिए हमें किसी भी प्रकार, किसी भी स्पेसिफिक सॉफ्टवेयर का यहाँ पर यूज़ नहीं करना है। नेक्स्ट, I P V four में कितने वर्ग होते हैं? In I P V four how many classes are there? तो पहले भी मैं आपको बता चुका हूँ I P V four के अंदर टोटल पाँच क्लासेस होती हैं, ए बी सी डी और ई। ठीक है, तो पाँच क्लासेस यहाँ पर रहेंगी I P V four के अंदर। नेक्स्ट, कंप्यूटर का भौतिक पता के रूप में जाना जाता है। Physical address of a computer is also known as, तो इसे बोलते हैं हम, ज़्यादातर बच्चे यहाँ पर आईपी एड्रेस को यहाँ पर क्लिक करके आएंगे, तो इसका आपका राइट आंसर बनेगा मैक एड्रेस। फिजिकल एड्रेस जो होता है आपका कंप्यूटर का, उसको बोलते हैं हम मैक एड्रेस। ऑप्शन थर्ड यहाँ पर आपका करेक्ट बन जाएगा। ठीक है, और इसे हम, अ, दूसरा नाम है इसका क्या, हार्डवेयर एड्रेस। ठीक है, मैक एड्रेस आपका एक फिजिकल एड्रेस होता है और इसे ही हम बोलते हैं hardware address. Next, web browser O S I model किसकी परत पर कार्य करता है? Web browser works on which layer of O S I model? तो वेब ब्राउजर क्या होते हैं आपके एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर्स, तो ये आपके एप्लीकेशन लेयर पर वर्क करते हैं, एप्लीकेशन परत पर ही कार्य करते हैं आपके वेब ब्राउजर। ऑप्शन फोर यहाँ पर आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट, माइक्रोसॉफ्ट द्वारा विंडोज एक्सपी को किस वर्ष लॉन्च किया गया था? In which year was Windows XP launched by Microsoft? तो इनको लॉन्च किया गया था आपका 2001 के अंदर। ये भी आपको याद रखना, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, सभी के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, आपको एक भी क्वेश्चन यहाँ पर मिस नहीं करना है।
विंडो एक्सपी की थीम बदलने के लिए हमें कौन सा विकल्प यहाँ पर चुनना है? For changing the theme of Window XP which option should be select. तो आपको क्या करना है, डेस्कटॉप पर राइट क्लिक करना है, फिर आपके सामने खुलेगा प्रॉपर्टीज़, और प्रॉपर्टीज़ के अंदर आपको थीम्स यहाँ पर सिलेक्ट करना है, वहाँ से आप, अ, थीम को चेंज कर सकते हो। सबसे पहले आपको डेस्कटॉप पर राइट क्लिक करना है, फिर प्रॉपर्टीज़ पर और फिर थीम्स पर। तो ऑप्शन सेकंड यहाँ पर बिल्कुल आपका राइट होगा। इसका यूज़ करके हम विंडो एक्सपी के अंदर थीम को चेंज कर सकते हैं। नेक्स्ट, फोरट्रान, इसकी फुल फॉर्म होती है आपकी फॉर्मूला ट्रांसलेशन के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? Which of the following is true about Fortran. तो ये आपकी होती है एक प्राइम प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, यह एक प्रोग्रामिंग भाषा है। ऑप्शन थर्ड यहाँ पर बिल्कुल आपका राइट हो जाएगा। फर्स्ट, सेकंड और फोर्थ यहाँ पर इसके गलत स्टेटमेंट हैं। राउटिंग क्या होता है? What is routing? तो ये क्या होता है, डाटा को ट्रांसफ़र करना with the help of networking, ठीक है, और इसको ट्रांसफ़र किया जाता है सोर्स से डेस्टिनेशन तक, तो इसे ही हम बोलते हैं क्या, राउटिंग। ऑप्शन थर्ड यहाँ पर आपका राइट हो जाएगा। नेटवर्किंग में डाटा के एक पैकेट को स्रोत से गंतव्य स्थान तक ले जाने की प्रक्रिया को हम क्या बोलते हैं, राउटिंग। यहाँ, यहाँ पर आप देख सकते हैं एक कंप्यूटर से, ये आपके सामने कंप्यूटर एक्स और ये है आपके सामने कंप्यूटर वाई, और नेटवर्किंग की हेल्प से यहाँ पर डाटा को ट्रांसफ़र किया जाता है, तो इसे हम बोलते हैं राउटिंग। नेक्स्ट, अपीपा का पूर्ण रूप क्या है? What is the full form of APIPA? APIPA का फुल फॉर्म होता है आपका automatic private internet protocol addressing, automatic private internet protocol addressing. Option second यहाँ पर बिल्कुल आपका राइट बन जाएगा, ठीक है दोस्तों। अगर आप इस सीरीज को फॉलो करोगे तो आप जो हमारी MOCK TEST SERIES लगा रहे हो उसके अंदर आपके the ten out of ten marks आएंगे, क्योंकि यही क्वेश्चन आपके MOCK TEST के अंदर डाले जाते हैं। नेक्स्ट, नेटवर्क इंटरनेट में we set का पूर्ण रूप क्या है? What is the full form of V sat in network या इंटरनेट? तो मैं आपको पहले बता चुका हूँ, very small aperture terminal. Option first यहाँ पर आपका राइट होगा। इनके अंदर हम डाटा को ट्रांसफ़र करने के लिए या वॉइस सिग्नल्स या वीडियो सिग्नल्स भेजने के लिए सैटेलाइट्स का यूज़ करते हैं, ठीक है। ऑप्शन फर्स्ट यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट, ओ एल ई डी का फुल फॉर्म क्या है? What is the full form of O L E D? इसकी फुल फॉर्म होती है आपकी organic light emitting diode. Option third यहाँ पर आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट, डिस्क डीफ्रेगमेंटेशन क्या है? What is disk defragmentation? तो यह क्या होता है आपका, यह एक उपयोगकर्ता की हार्ड ड्राइव पर खंडित फाइलों को समेकित करने की प्रक्रिया होती है आपकी disk defragmentation. It is a process of consolidating fragmented files on the user's hardware drive. Option second आपका राइट बन जाएगा।
नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा विंडो एक्सपी से पहले विंडोज़ का संस्करण था? Which of the following was the version of Windows before Windows XP? Windows XP से पहले विंडोज़ का कौन सा यहाँ पर वर्जन आया था? तो ये था आपका विंडोज़ एम ई। ठीक है, विंडोज़ एक्सपी से आपका यहाँ पर जो वर्जन आया था आपका वो था विंडोज़ एम ई, इसको आपको याद रखना है। नेक्स्ट, फाइल प्रबंधन के संबंध में जीपीटी का पूर्ण रूप क्या है? With respect to file management what is the full form of GPT? तो इसकी फुल फॉर्म होती है आपकी GUID partition table. Option first यहाँ पर आपका राइट हो जाएगा। जीपीटी फुल फॉर्म होती है आपकी गुइड पार्टीशन टेबल। और ये क्या होता है आपका लेआउट होता है पार्टीशन ऑफ टेबल्स का, किन का, फिजिकल कंप्यूटर स्टोरेज डिवाइसेस का, जिनमें आती हैं आपकी hardware, hard disk drive, solid state drives, और आपकी ये यूज़ करती हैं आपकी यूनिवर्सली यूनिक आइडेंटिफायर्स को, और इनको कहा जाता है आपका globally unique identifier. G U I D अगर आपसे फुल फॉर्म पूछी जाए तो होती है ग्लोबली यूनिक आइडेंटिफायर्स। ठीक है, जीपीटी फुल फॉर्म यहाँ पर रहेगी गुइड पार्टीशन टेबल्स, जो कि लेआउट होता है, अ, पार्टीशन ऑफ टेबल्स का, और जिनके अंदर यूज़ की जाती हैं आपकी physical computer storage devices. Next, OTT, जो आजकल आप ये सुनते हो, ओटीटी सर्विस का उदाहरण आपको बताना है, ओटीटी की फुल फॉर्म आपको बतानी है और इसका एक आप, आपको एग्जाम्पल बताना है। तो ओवर द टॉप इसकी फुल फॉर्म होती है और इसका जो एग्जाम्पल है वो है वूट। ठीक है, एक प्लेटफॉर्म है वूट जहाँ पर आपको ओटीटी, अ, यहाँ पर देखने को मिलेंगे। ऑप्शन सेकंड यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, ओवर द टॉप और वूट। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन एक इम्पैक्ट प्रिंटर है? Which of the following is an impact printer? दोस्तों प्रिंटर की टाइप्स हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, तो यहाँ पर हम डिस्कस नहीं करेंगे। तो ड्रम प्रिंटर जो होते हैं आपके इम्पैक्ट प्रिंटर के एग्जाम्पल यहाँ पर रहेंगे। नेक्स्ट, कोबोल किसका एक संक्षिप्त रूप है? COBOL is an acronym for, तो कोबोल की फुल फॉर्म होती है आपकी common business oriented language. Option second यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, कॉमन बिजनेस ओरिएंटेड लैंग्वेज। एक क्वेश्चन आपका आरआरबी ऑफिस असिस्टेंट 2019 के एग्जाम के अंदर पूछा गया था, COBOL being a high level language, ठीक है, और इसको डेवलप किस पर्पज से किया गया था? तो इनको डेवलप किया गया था बिजनेस डाटा प्रोसेसिंग एप्लीकेशंस के लिए। ठीक है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बिजनेस डाटा प्रोसेसिंग एप्लीकेशन के लिए कोबोल्स का यहाँ पर डेवलपमेंट किया गया था। Next, a software program designed और use to perform task such as processing program code to machine code is also known as. Program code से मशीन कोड को संसाधित करने जैसे कार्यों को करने के लिए डिजाइन का उपयोग किए जाने वाले सॉफ्टवेयर प्रोग्राम को किस रूप में जाना जाता है? ठीक है, तो यहाँ पर लैंग्वेजेस, लैंग्वेज प्रोसेसर्स का यहाँ पर यूज़ किया जाता है, भाषा संसाधक का। ठीक है, जैसे कंपाइलर्स का यूज़ किया जाता है, असेंबलर्स का यूज़ किया जाता है, वे सारे आपके लैंग्वेज प्रोसेसर रहेंगे। नेक्स्ट, एक मानक सीडी का व्यास कितना होता है? A diameter of standard CD is.
तो इसका आंसर आपका रहेगा 120 मिलीमीटर, एम एम इसका होता है एक डायमीटर, किसका? स्टैंडर्ड सीडी का, ठीक है। डायमीटर ऑफ स्टैंडर्ड सीडी क्या होता है? 120 एम एम। नेक्स्ट, कैस्परस्की किस प्रकार का एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है? Which type of application software is Kaspersky? तो मैक्सिमम कैंडिडेट्स को पता होगा वायरस स्कैनर क्लीनर है ये कैस्परस्की, ठीक है, जो वायरस को क्लीन करने के लिए यूज में लिए जाते हैं एंटीवायरस सॉफ्टवेयर्स। नेक्स्ट, निम्न में से कौन यूआरएल का हिस्सा नहीं है? Which of the following is not a part of URL, ठीक है। तो आपको एक एग्जांपल देके दिखा देता हूं मैं। यहाँ पर आपको डॉट भी देखने को मिलेंगे, ठीक है, यहाँ पर आपको स्लैश भी देखने को मिलेंगे, यहाँ पर आपको कोलन भी देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आप आंसर इसका आसानी से कर दोगे। स्लैश का यूज किया जाता है, डॉट का यूज किया जाता है, कोलन का यूज किया जाता है। मैक एड्रेस का यूज यहाँ पर नहीं किया जाता है। और मैक एड्रेस क्या होते हैं आपके? एक फिजिकल एड्रेस या एक हार्डवेयर एड्रेस होते हैं। एक क्वेश्चन आपके लिए है, थोड़ा सा यहाँ पर घुमाकर पूछा गया है। Uniform resource locator were defined by which of the following? Uniform resource locator को निम्न में से किसके द्वारा परिभाषित किया गया था? इसका आंसर आपको हमें कमेंट बॉक्स के अंदर कमेंट करके बताना है। फर्स्ट ऑप्शन आपका टिम बर्नर्स ली, सेकंड है लुइस अल्वारेज, थर्ड है आपका एलन ट्यूरिंग और फोर्थ आपका जॉन विंसेंट। देखते हैं इसका आंसर कौन हमें बताता है। नेक्स्ट, असेंबली भाषा कोड का उपयोग करती है। Assembly language uses blank codes, तो किसका यूज करती है? निमोनिक्स का। ऑप्शन फोर यहाँ पर आपका राइट हो जाएगा। असेंबली लैंग्वेज जो आपकी एक लो लेवल लैंग्वेज है, ये निमोनिक्स का यूज यहाँ पर करती है। नेक्स्ट, डीएलएल का पूर्ण रूप क्या है? What is the full form of DLL? तो डीएलएल की फुल फॉर्म होती है आपकी डायनेमिक लिंक लाइब्रेरी। ऑप्शन फोर यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट, फाइल संगठन यानी फाइल ऑर्गेनाइजेशन किसको संदर्भित करता है? तो ये क्या होता है आपका रिकॉर्ड्स का एक लॉजिक स्ट्रक्चर होता है जिसे हम बोलते हैं फाइल ऑर्गेनाइजेशन। ऑप्शन फोर यहाँ पर राइट हो जाएगा। अभिलेखों की तार्किक संरचना, इसको हम बोलते हैं फाइल ऑर्गेनाइजेशन। नेक्स्ट, एक लोडर किसके लिए यहाँ पर रिस्पॉन्सिबल होता है? A loader is responsible for, तो ये होता है निष्पादन के लिए डिस्क से मेमोरी में प्रोग्राम कार्य को लोड करना, एग्जीक्यूशन के लिए जो प्रोग्राम कोड होते हैं आपको उसको लोड करना, कहाँ पर? डिस्क से मेमोरी के अंदर, ठीक है। इसके लिए आपके लोडर रिस्पॉन्सिबल होते हैं। ऑप्शन फोर यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट, ए हार्डवेयर डिवाइस को के माध्यम से जोड़ा जा सकता है। A hardware device can be added through, तो इसको किसकी हेल्प से यहाँ पर जोड़ा जा सकता है? तो क्या राइट आंसर होगा इसका? कंट्रोल पैनल। ऑप्शन सेकंड यहाँ पर राइट हो जाएगा। हार्डवेयर डिवाइस को हम किसका यूज करके? कंट्रोल पैनल का यूज करके ऐड कर सकते हैं। नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन है आपका, द एड्रेस, ये आपके सामने एड्रेस दे रखा है, ये कौन सी क्लास का आईपी एड्रेस है आपका, ठीक है। तो मैंने आपके सामने सभी क्लासेस एक से लेके पाँच तक डिस्कस कर चुकी हैं, कर चुका हूँ, ठीक है। अगर आपने पहले वाले वीडियोस देख रखे होंगे तो आप इसका आंसर इजीली यहाँ पर दे दोगे। तो ये जो आपका क्लास है ये किसका है, क्लास फोर का, ठीक है। क्लास फोर रहेगी, क्लास सी रहेगी आपकी, सॉरी क्लास सी का ये आपका आईपी एड्रेस रहेगा, ठीक है, जो आपके सामने ये दे रखा है दो सौ दो पॉइंट एक सौ इक्कीस पॉइंट पिचहत्तर पॉइंट नाइन्टी सिक्स, ये आपका क्लास सी का आईपी एड्रेस रहेगा, ठीक है। ऑप्शन फोर यहाँ पर करेक्ट आपका हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर हमारे सेवन पार्ट्स कंप्लीट हो जाते हैं, ठीक है। हम 500 क्वेश्चन यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं बेसिक नॉलेज ऑफ कंप्यूटर के, जो कि डायरेक्ट एग्जाम हिटिंग रहेंगे। यहाँ से आपको डायरेक्ट एग्जाम में क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, ये मैं आज आपको बोल रहा हूँ। जब आप एग्जाम देकर निकलोगे तो आपको यहाँ से एग्जाम के अंदर क्वेश्चन देखने को मिलने वाले हैं। इसके बाद हम स्टार्ट करेंगे एम एस वर्ड और एम एस एक्सेल, उसके बाद हमारा कंप्यूटर हो जाएगा खल्लास। इसके बाद आपको कहीं पर भी जाने की ज़रूरत नहीं है, इन कंप्यूटर के MCQs को आपको रिवाइज कर लेना है, प्लस में ल्यूसेंट की बुक को अपना पढ़ लेना है, जिससे आपका थोड़ा सा बेसिक यहाँ पर क्लियर हो जाए। टेन आउट ऑफ टेन हमारा यहाँ पर टारगेट है कंप्यूटर के अंदर, ठीक है। अगर आप इस सीरीज़ को फॉलो करोगे तो आप डेफिनेटली कंप्यूटर के अंदर टेन आउट ऑफ टेन का स्कोर करोगे, ये मेरी गारंटी है, ठीक है। तो दोस्तों अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए है तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। जय हिंद, जय भारत।